हमास ने युद्विराम के समझोते के तहट 17 और नाद्रिकों को रिहा कर दिया इन्हें देवराथ रेडिक प्रॉस को सौपा गया इस्राइल और हमास के बीट चलगणी जन्ग में कतर ने मत्यस्ता कराई है सीसफायर समझोते के तीसरे दिन बंधकों की रिहाई के साथ अब तक को 58 लोग रिहा किये गए संगर्ष विराम समझोते के तहट इस्राइल ने 78 फिलिस्तिनी सुरक्षा कैदियों को रिहा किया तो इस्राइल और हमास में जारी युद विराम के बीच इस्राइली प्रधार मंतरी बिन्यामी नेतन याहू गाजा पहुचे यहां उन्होंने इस्राइल के सैनिकों से मुलाकात इस दोरा नेतन याहू ने एक सुरंग का दोरा किया साथी उन्हें कमांडर और सैनेकों ने सुरक्षा ब्रीफिंग दी नेतन याहू ने कहा कि हमें कोई नहीं रोक सकता और अब आश्वस्त है जीत हमारी होगी नेतन याहू के साथ उनके चीफ अफ स्टाफ राश्टर सुरक्षा परिश्ट के निदेशक और आईडिएफ के डिप्री चीफ अफ स्टाफ भी मौजूद रहे 21 साल की माया रिगेव जिसमें हमास जैसे संगटन को जुकने पर मजबूर कर दिया 50 दिनों तक हमास के कैद में रही माया रिगेव अब आज़ाद है कैद से बहार आने के बाद माया ने हमास के बारे में ऐसी बाते बताई 21 साल की मासा रिगेव से जुड़ी हर बारीक से बारीक डीटेल आपको आगे देखाएंगे क्योंकि कैमरे पर माया ने हमास के बारे में जो कुछ बताया है उससे हमास के लड़ाकों के एक और बक्ष का बता चलता है आपको आगे इस्रैल बंधक संकट से जुड़ी लेटिस्क रिपोर्ट भी दिखाएंगे लेकिन इन से पहले माया रेगेव की रोंग के खड़ी कर देने वाली कहान माया रेगेव सही सलामत थी जब म्यूजिक फेस्टिबल में थी लेकिन आप लौटी हैं तो बैसाखी के सहारे बंधकों को वापिस ला रही वैन में बैठने से पहले माया रेगेव का ये वीडियो देखिए जो हमास की उन सारे काईदों की धज्यां उड़ाता है जिसमें कहा गया है कि बंधक बिल्कुल सुरक्षत लौटेंगे माया रेगेव पचास दिनों तक मौद की सुरंग में रही पचास दिनों तक हर पल मौद सामने नाचती रही पचास दिनों तक तडपती रही फैमली से मिलने के वास्ते पचास दिनों तक बैते रहे माया रेगेव की आँखों से अनवरत आसू और फिर आए इस्रेली गर्ल माया रेगेव के लाइफ में वो सुबर जब वो आजाद हो गए अंधेरे, बंद कमरे और हर सांस पर लगे पहरे से आसा अपने देश इस्रेल में माया रेगेव के परिवार की लाखों दुआएं कबूल हों अपनी बेटी के लिए दड़पती मा की कलेजी की प्यास पुझे माया रेगेव को हमास ने 50 दिनों बाद रिलीज कर दिया माया और माया के 18 साल के भाई इताई को हमास के लड़ाकों ने 7 अक्टूबर को नोवा म्यूजिक फेस्टिबल से अखबा किया थे उस वक्त फेस्टिबल के बीच खुद को बचाने की कोशिश में भाग रही माया ने अपने पिता इतान रेगेव को फोन भी किया था उनके पिता ने बेटी की वो कॉल रेकॉर्ड कर ले थी वो लगा था उससे अपनी लोकेशन भेजने को कह रहे थे लेकिन इतने में फोन कट गया इसके बाद माया के पिता लगातार घाजा की सीमा के पास मौजूद अस्पतालों में अपने दोनों बच्चों को खोचते रहे उन्हें कोई सुराग नहीं मिला कुश देर बार इलान को सोशल मीडिया पर एक वीडियो मिला इसमें एक ट्रक के पीछे हमास लड़ाकों ने उनके बेटे इताई को बांध रखा था फोन कॉल के वक्त माया लगातार कह रही थी वो लोग मुझे मार रहे हैं उन्होंने मुझे गोली मारी है हम मर जाएंगे मैं कार में छिपे हुई हूँ हमास ने 7 अक्टूबर को इस्रेयल के लोगों को जब बंधक बनाया तो ना उनकी उम्र देखी ना मर्द औरत देखा जो भी बकडा गया उसे अपनी वैन में ठूस कर चलते बने जिसे जी चाहा मारा पीठा और एक लड़की की बोड़ी तो पूरे घाजा में निर्वस्तर करके घुमाया माया रेगेओ के पैर जखमी है माया के साथ जो बारख और बंधक इस्रेयली कैद से रहा हुए हैं इन में से तीन बच्चों के उम्र दस साल से भी कम है हमास के कैद से आजाद हुए पांथ साल की रज अपनी तीन साल की बहन अवीव और मा के साथ बंधक की इस्रेयल हमास के बीट जो समझोता हुआ है उसके मताबिक ये सीजफायर सिर्फ चार दिनों के लिए ही रहेगा सोबस साथ बजे से शाम चार बजे के बीच बंधकों को छोड़ा जाएगा हर दिन तेरा बंधक रिहा किया जाएंगे इस्रेयल ने एक बयान जारी कर बताया कि इसके बाद अतिरिक्ट दस बंधकों के रिहाई पर सीजफायर एक दिन और बढ़ जाएगा मतलब पाँच दिनों में कुल साथ बंधक छोड़ने का सोदा हुआ है इसके बाद भी हमास की कैद में 180 बंधक बचे रहेंगे कुल 240 लोगों को 7 अक्तूबर की सुबह हमास ने नुवा म्योजिक फेस्टिवल से उठा लिया था इसमें कई देशों के नागरिक भी शामिल है हमास अब जथा बना कर इन बंधकों के रहाई कर रहा है और पदले में इसरेल भी फिलिस्तीनी कैदियों को रहा कर रहा है सौदा बहुत सीधा सा दिख रहा है लेकिन असल में है नहीं गाजा में गोली बारूद बंदी से शांती दिख रही है लेकिन ये तूफान से पहले की शांती है क्योंकि इसरेल ने दो टूक कहा है कि हमास के अंतिमातंकी के जिन्दा रहने तक जंग जारी रहेगी मतलब जैसे यो द्विराम की मियाद खत्म होगी इसरेल गाजा पर फिर से तूट पड़ेगा रहाई के बाद भीशन जुद पहला कारण ये इसलिए क्योंकि 12,000 फिलिस्तिनियों की मौत के बावजूद इसरेल का पूरे उतरी गाजा पर कपजा अब तक बाकी है दूसरा कारण गाजा के दक्षन में खान यूनिश शेहर पर भी कपजा बाकी है तीसरा कारण हमास के अंते मातंकी के जिन्दा रहने तक युद जारी रहेगा क्योंकि हमास किसी भी वक्ट पलतवार कर सकता है मैसेज लाउड एंड क्लियर है कि संधर्ष विराम के बाद भी इसरेल नहीं रुकेगा इसरेल इस बीच खुद पर कंट्रोल कर किनारे खड़ा रहेगा कि कब इन बंदकों को भी छुडाया जाए और कब घाजा का उपरीशन खत्म किया जाए यही वज़े है कि इसरेल इवन फूर्स यानि आईडियफ इस स्वक्त घाजा में मौझूद है टैंकों की पहरेधारी घाजा से हटाई नहीं गई है क्योंकि जमीनी हकीकत यह है कि ना तो हमास को इसरेल पर पूरा भरुसा है कि सारे बंदकों को सुरक्षित रिहा करेगा ना हमास को भरुसा है कि इसरेल सीज फायर का उलंगन नहीं करेगा यानि दोनों सीज फायर में तब तक बंधे हैं जब तक उनकी मांग पूरी होती रहेगी इस्रेल का ताजा बयान है कि सीज फायर के बाद गाजा से लेकर कतर तर हमास की एक ही कातंकी को चुनचुन कर मारा जाएगा हमास इस्रेल के इस ऐलान को सुन चुका है और हमास भी ये जदा चुका है कि उससे भी जब मौका मिलेगा वो इस्रेल पर 7 अक्टूबर जैसा गूर हमला करेगा जाहिर है दुश्मनी के बीद सिर्फ सीज़ वारा है और हो भी बिना भरूसे वाला जानकारों का मानना है कि हमास युद्ध विराम के तहट खुद को संगठित कर रहा है हमास के टॉप लीडर खुद के लिए बेहद मैफूज जगा की तलाश कर रहे है इस्रेल की हमास के खात्मे के साथ लेबनन के हिजबुला और यमन के हूथी वे द्रोहियों को भी नस्तो नाबूद करने की प्लैनिंग है लिहाज़ा इस्रेल कोशिश में है कि जितनी जल्दी हो सके बंधकों को छोड़ा लिया जाए इस्रेली वेशेशक्यों का अनुमान है कि जब बंधकों की अदला बदली का काम पूरा हो जाएगा तो घाजा शेहर पर मियंतरं की लड़ाई हफते भर से 10 दिनों तक और चलेगी पश्चिमी मीडिया में रिपोर्ट शप रही है कि हो सकता है कि सीरिस फायर के बाद इस्रेल का ध्यान घाजा पट्टी के दक्षन इलाके की तरफ होगा इस्रेल का मानना है कि याया सिन्वार और मुहम्मद दाई जैसे हमास के सीनियर नेता हजारों लड़ाकों के साथ घाजा पट्टी के दक्षन में कहीं है शायद उनके साथ बड़ी संख्या में इस्रेली बंधग भी मौजूद हो घाजा पट्टी के लगभग 22 लाख लोगों का एक बहुत बड़ा हिस्सा दक्षन की ओर चला गया है दक्षन के इलाके में लोग अटे पड़े हैं उनमें बहुत से लोग डरे सहमें और बेगर हैं ऐसा लगता है कि वहाँ एक बहुत बड़ी मानवियत रास्ती अपने होने का इंतजार कर रही है अल मबासी के रेतीले मैदानों के बीच टेंटों में ठूसे सैकणों फिलिस्तीनियों का मंसर दुनिया को इस मानविय संकट की ओर निगाहीं दोडाने के लिए मजबूर कर सकता है साथ अक्टूबर के हमले के बाद गाजा पट्टी से लगभग सत्रा लाट लोग विस्था पित हो चुके हैं इन में से ज्यादा तर लोगों ने गाजा पट्टी के दक्षने इलाके में पहले से भीड भाड़ वाले शिवरें में पनाह ले रखी है युद्विराम की तारीख खत्म होते ही इन लोगों के सिर पर इस्रेल की बंदू के तान दी जाएंगी इस्रेली सेना के प्रवक्ता लेफटिनेंट करनल रिचर्ड हैच को सुनिये ये मुश्किल हो सकता है लेकिन वो लोग जीवित रहेंगे इस्रेल के लिए ये सैन में जरूरत बन गया है जिस तरह घाजा शहर के नीचे हमास का नेटवाक है ठीक वैसे ही खान योनुस और रफा में भी हमास के लड़ा के फैले हुए हैं और वहाँ उन्होंने अपना इंफ्रास्टर्चर बनाया है इस्रेल इस बार हमास से सदा सदा के लिए निप्टारा चाहता है और हमास के खिलाफ इस्रेल को नेस्तो नाबूद करने के अब तक के बीच आता रहा है बंधक संकर्ट बंधकों में कई विदेशी होने की वज़से और खुद इस्रेल में विरोध प्रदर्चन होने से नितन्याहू ने हमास से युद्ध विराम तो कर लिया लेकिन युद्ध तो तभी खत्म होगा जब हमास को मिट्टी में मिला दिया जाए इंतजार कीजे सीस फायर को बीच जाने का और इस्रेल के हमास के खिलाफ पिरसे जोरदार हमले का क्योंकि ये रुकने वाला नहीं है